हाय एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम History का chapter number five through the eyes of travellers का NCERT Explanation देखने वाले हैं। इस एक वीडियो में मैं आपको NCERT की हर एक लाइन एक्सप्लेन कर दूंगा, प्लस आपको NCERT के हाईलाइट्स देखने को मिल जाएंगे, सारे Important Questions आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस एक वीडियो के बाद आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट हो चुका होगा और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और हाईलाइट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसका PDF डाउनलोड कर सकते हैं। प्लस इस चैप्टर के अगर आपको Notes चाहिए तो हमारे टेलीग्राम या फिर आप ऐप के थ्रू उसको एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अब हम सीधे स्टार्ट करते हैं हमारे चैप्टर Explanation को। पिछले हज़ारों सालों से मैन और वुमेन एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल कर रहे हैं, अलग अलग रीज़न से। कोई वर्क ढूंढने के लिए ट्रैवल करता है, कोई ऐसे ही एक्सप्लोर करने के लिए ट्रैवल करता है, कोई वॉर करने के लिए ट्रैवल करता है, कोई ट्रेड करने के लिए ट्रैवल करता है। और ये जो ट्रैवलर्स होते हैं, जब पुराने टाइम पे ट्रैवल किया करते थे और किसी नई जगह पर जाया करते थे तो उनको एक नई दुनिया देखने को मिल जाती थी। वहाँ का जो फिजिकल लेआउट होता था, जो एनवायरनमेंट होता था, वो तो अलग होता ही था, लेकिन इसके अलावा भी जो कल्चर्स होते थे, जो कस्टम्स और लैंग्वेजेस होती थी, जो ट्रेडिशंस होते थे, जो लॉज होते थे, हर एक चीज़ चेंज होती थी। एकदम नई दुनिया इनके सामने खुल जाती थी। बहुत सारे ट्रैवलर्स इनमें अडॉप्ट कर जाते थे, बहुत सारे ट्रैवलर्स ऐसे भी थे जो इनको अपने अकाउंट्स में लिखा करते थे। जो भी चीज़ें उनको अनयूजुअल लगती थी, कुछ और चीज़ दिखती थी या फिर कोई एकदम रिमार्केबल चीज़ दिखती थी, तो इसको वो लोग अपने अकाउंट्स में नोट किया करते थे। हमें ये बात तो पता है कि मैन और विमेन दोनों ही ट्रैवल किया करते थे, लेकिन हमें विमेन ट्रैवलर्स के कोई भी अकाउंट देखने को नहीं मिलते हैं। तो इस चैप्टर में हम सिर्फ मेन ट्रैवलर्स के अकाउंट्स की बात कर रहे होंगे। हर एक अकाउंट जो हम देखने को मिलते हैं उनमें अलग-अलग कंटेंट होता है, अलग-अलग राइटिंग स्टाइल होता है। कुछ में बात की गई है कि एडमिनिस्ट्रेशन कैसे किया जाता था, कोर्ट में अफेयर्स को कैसे हैंडल किया जाता था। कुछ में कुछ में रिलीजियस इश्यूज को टच किया गया है, किसी में आर्किटेक्चरल फीचर्स की, आर्ट फॉर्म्स की, मॉन्यूमेंट्स की बात की गई है। तो ये डिफरेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। इससे हमारी इंडिया की सोशल History के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है। एक एग्जाम्पल विजयनगर एम्पायर, इसके बारे में हम सेवेंथ चैप्टर में बात कर रहे होंगे। इसका भी जो हमें काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, ये एक अब्दुल रजाक नाम के डिप्लोमेट थे, हेरात से एज रिप्रेजेंटेटिव इंडिया आए थे और इन्होंने जो डिस्क्रिप्शन दिया उससे हमें अब इसके बारे में काफ़ी कुछ पता चला। तो ऐसे ही हमें पता चलेगा इस चैप्टर में भी कि कैसे अलग-अलग ट्रैवलर्स के जो डिस्क्रिप्शंस होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। बहुत सारे ट्रैवलर्स ऐसे भी होते थे जो दूर डिस्टेंट लैंड में ट्रैवल नहीं कर रहे होते थे, बल्कि इंडिया के ट्रैवलर हैं, आसपास के रीजन्स में ट्रैवलर ट्रैवल कर रहे हैं और उनको रिकॉर्ड कर रहे हैं। इसके एग्जाम्पल हमें देखने को मिलते हैं कि मुगल एम्पायर के विदिन ही ये लोग ट्रैवल कर रहे होते थे और अपने ही जो आसपास के रीजन है उनको एक्सप्लोर करते थे, वहाँ के क्या ट्रेडिशंस हैं, वहाँ की क्या मिथोलॉजी है, वहाँ के कैसे लोग हैं, इन सब चीज़ों को एक्सप्लोर कर रहे होते थे। तो इस चैप्टर में हम पूरी इसी चीज़ की बात कर रहे होंगे कि कैसे अलग-अलग ट्रैवलर्स इन्होंने जो सोशल लाइफ के बारे में, इंडिया के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया, ये हमें कैसे हेल्प करता है अपने पास्ट को जानने में। यहाँ पे हम मेनली तीन राइटर्स को डिस्कस करेंगे, इनके अकाउंट्स हम देखेंगे। पहले हैं अल बिरूनी, उज़्बेकिस्तान से आए थे। दूसरे हैं Ibn Battuta, north western Africa में मोरक्को से ये इंडिया आए थे। और तीसरे फ्रेंचमैन फ्रांसवा बर्निया। हाँ भाई, फ्रेंचमैन है, इनका प्रोनाउंसिएशन यही है। आप स्पेलिंग याद करने के लिए फ्रैंकोइस फ्रैंकोइस इनको कर सकते हो, लेकिन इनका एक्चुअल जो प्रोनाउंसिएशन है वो ही हम इस चैप्टर में यूज़ कर रहे होंगे। इनके नाम को थोड़ी इज्जत हम इस चैप्टर में दे रहे होंगे। इसके पहले जितने भी चैप्टर हैं हमारे History के, जब भी हमने इंस्क्रिप्शंस की बात करी है तो उनमें हमने ग्रैंड चीज़ों को देखा है, जो बड़े-बड़े इवेंट थे उनके बारे में हमने डिस्कशन देखा है। लेकिन अब यहाँ पे हम देखेंगे कि जो ऑथर्स थे, सिंस ये लोग अलग-अलग कल्चर से इंडिया आए थे, सिंस ये लोग दूर-दूर से इंडिया आए थे, इनके लिए हर एक छोटी-छोटी चीज़ भी एकदम अलग थी, एकदम नई थी। तो इसलिए जो कॉमन लाइफ थी, जो कॉमन चीज़ें थी, ऑर्डिनरी चीज़ें थी, उनको भी ये लोग अपने अकाउंट्स में नोट किया करते थे। तो वो उन सब चीज़ों के बारे में भी हमें डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये चैप्टर होने वाला है। हम देखेंगे कि कैसे अलग-अलग राइटर्स का अलग-अलग स्टाइल होता है, अलग-अलग कॉन्टेंट होता है। एक क्वेश्चन ये भी आता है कि लोग लिख किसके लिए रहे थे, खुद के लिए या किसी के लिए, तो उसका भी हम आंसर इस चैप्टर में देखेंगे। तो सीधे बढ़ते हैं हमारे topic number one, Al Biruni and Kitab ul Hind. Al Biruni का बर्थ हुआ 973 में, यानी कि 973 सीई में। कहाँ पे? ख्वारिज्म में, प्रेजेंट है उज़्बेकिस्तान। ख्वारिज्म एक लर्निंग का इंपॉर्टेंट सेंटर था, यहाँ पे एजुकेशन काफ़ी अच्छा अवेलेबल था। तो अल बिरूनी ने बेस्ट एजुकेशन रिसीव किया। ये काफ़ी अच्छे स्कॉलर थे, इनसे काफ़ी सारी लैंग्वेजेस भी आती थी। Syriac, Arabic, Persian, Hebrew, Sanskrit में ये काफ़ी अच्छे थे। ग्रीक इनसे नहीं आती थी। ग्रीक इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि काफ़ी सारे फिलोसोफर्स इस टाइम पे ग्रीक में लिख रहे थे, जैसे कि हमारे प्लाटो हो गए। लेकिन भले ही ग्रीक नहीं आती थी, इनके जो ट्रांसलेशंस होते थे अरेबिक लैंग्वेज में, उनको ये पढ़ा करते थे। तो काफ़ी सारे टेक्स्ट ये पढ़ते थे अलग-अलग लैंग्वेजेस में। फिर हुआ ये 1017 में सुल्तान महमूद, जो कि गजनाविद एम्पायर के एक सुल्तान थे, इन्होंने खज-, हमारे ख्वारिज्म में अटैक कर दिया। इन्वेड करने के बाद जो रूलर्स होते थे वो अपने साथ यहाँ का वेल्थ वगैरह तो लेके जाते ही थे, लेकिन जो पोएट्स हो गए, जो काफ़ी वेल नोन स्कॉलर्स हो गए, उनको भी लेके चले जाते थे। तो ऐसे ही हमारे अल बिरूनी को गजनी लेके जाया गया, गजनाविद, अ, क्या हमारे एम्पायर के कैपिटल में लेके जाया गया एज होस्टेज। इनको ज़बरदस्ती लेके आया गया था यहाँ से, लेकिन धीरे धीरे इनको गजनी पसंद आने लगा। इनकी डेथ हुई at the age of 70 और मोस्ट ऑफ द टाइम इन्होंने यहाँ पे स्पेंड किया। अब जब ये गजनी आ गए थे, यहाँ से इनका इंटरेस्ट इंडिया में भी आया। अब एवं इंटरेस्ट नहीं आ गया, हो क्या रहा था, एट्थ सेंचुरी के बाद से जो हमारे संस्कृत टेक्स्ट हैं एस्ट्रोनॉमी में, मैथमेटिक्स में, मेडिसिन में, इनको अरेबिक में ट्रांसलेट किया जा रहा था। और ये जो अरेबिक रीडर्स हैं ये इन टेक्स्ट को पढ़ रहे थे, इंक्लूडिंग अल बिरूनी। इससे इनका इंडियन टेक्स्ट वगैरह में इंटरेस्ट आया। प्लस जब पंजाब रीजन गजनाविद एम्पायर का पार्ट बन गया, तो अब इंडियन सब कॉन्टिनेंट का लिंक काफ़ी ज़्यादा हो चुका था गजनी के साथ। यहाँ के बीच में ट्रेड हो रहा था, लोगों के बीच में कनेक्शन बन रहा था, इनके बीच में ट्रस्ट और अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो रही थी। तो इसलिए ये जो हमारे अल बिरूनी है, इनका इंडिया के साथ भी कॉन्टैक्ट बना। फिर अल बिरूनी ने काफ़ी साल इंडिया के जो स्कॉलर्स थे, जो ब्राह्मण प्रीस्ट थे, इनके साथ स्पेंड किया।
यहाँ पे संस्कृत आके सीखी, यहाँ के जो रिलीजियस टेक्स्ट हैं, जो फिलोसॉफिकल टेक्स्ट हैं, उनको स्टडी किया। तो काफ़ी कुछ इन्होंने इंडिया में भी टाइम स्पेंड किया। इनकी जो आइटनरी है ये क्लियर नहीं है। जब भी आप किसी ट्रेवलर की बात करेंगे History में तो एक टर्म आएगा आइटनरी। इसका मतलब क्या होता है कि किस रूट से इन्होंने ट्रेवल किया, किस किस जगह पे इन्होंने किस टाइम पे ट्रेवल किया, ये ये क्लियर नहीं है। लेकिन क्लियरली इन्होंने पंजाब रीजन और इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन है इस पार्ट में ट्रेवल काफ़ी ज़्यादा किया था। जब इन्होंने ट्रैवल करना चालू किया, अपने अकाउंट्स लिखना चालू किए, तो ये पहले इंसान नहीं थे ये करने वाले। अरेबिक लिटरेचर में हमें पहले से ही ट्रैवल लिटरेचर देखने को मिलता है। सहारा डेजर्ट से लेके रिवर वोल्गा तक का डिस्क्रिप्शन हमें इस लिटरेचर में मिल जाता है। लोग ट्रैवल करते थे, अकाउंट्स को लिखते थे, तो इनके अकाउंट्स कोई रिवॉल्यूशनरी चीज़ नहीं थे, काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर इनके अकाउंट हुए थे। 1500 के पहले की अगर अपन बात करें तो इंडिया में तो उनके टेक्स्ट को नहीं पढ़ा जा रहा था, लेकिन इंडिया का जो डिस्क्रिप्शन वगैरह लिख रहे थे ये अरेबिक रीडर्स और बाहर के काफ़ी सारे रीडर्स पढ़ रहे थे। अब क्वेश्चन आता है कि भाई अल बरूनी ने लिखा क्या? इन्होंने लिखी किताबुल हिंद, जिसको अरेबिक में सिंपल और ल्यूसिड यानी कि ईजी टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज में लिखा गया था। ये काफ़ी बड़ा एक टेक्स्ट था जिसमें हमें काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स देखने को मिलते हैं। 80 चैप्टर्स में religion, philosophy, festival, astronomy, alchemy यानी कि मैजिकल बिलीफ्स वगैरह, manners and custom, social life, weights, measures, iconography यानी कि जो आइकन्स और सिंबल्स वगैरह मिलते थे उनकी स्टडी, लॉज और मेट्रोलॉजी यानी कि मेजरमेंट का साइंस, ये सारे अलग-अलग कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स हमें इनके टेक्स्ट में देखने को मिल जाते हैं। ज़्यादातर इनके टेक्स्ट में हमें एक सिस्टम फॉलो होता हुआ देखने को मिलता है। ये एक क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते थे, फिर हमारे संस्कृत टेक्स्ट के थ्रू इन्होंने जो अंडरस्टैंडिंग डेवलप की थी उसके बेसिस पे एक डिस्क्रिप्शन देते थे, और एट the end conclusion में हमारे इंडिया का जो कल्चर है उसको बाकी कल्चर के साथ कंपेयर करते थे। ये हमारे जो प्रेजेंट डे स्कॉलर्स है जिन्होंने इनके टेक्स्ट को पढ़ा है, उनका कहना था कि ये मैथ्स में काफ़ी अच्छे थे, मैथमेटिक्स इनको पसंद था, इसलिए हमें इनके टेक्स्ट में सिस्टम देखने को मिलता है। तब प्रिसाइज इन्होंने एक सिस्टम फॉलो किया अपने हर जगह पर। अब अल बिरूनी लिखते किसके लिए थे? मे बी जो सब कॉन्टिनेंट के फ्रंटायर्स में, जो बाउंड्रीज में, बॉर्डर्स में लोग रहते थे उनके लिए, जो कि प्रेजेंट है हमारा इंडिया पाकिस्तान वाला जो रीजन है, मे बी इन लोगों के लिए। लेकिन इनका जो टेक्स्ट था वर्ल्ड वाइड काफ़ी जगहों में पढ़ा गया। ये पाली, संस्कृत, प्राकृत लैंग्वेजेस के जो ट्रांसलेशंस हो रहे थे अरेबिक में और जो अडॉप्टेशंस हो रहे थे, यानी कि इनको देख के जो बाकी अरेबिक टेक्स्ट लिखे जा रहे थे, इनको भी ये पढ़ते थे, चाहे वो फेबल्स हो यानी कि नॉर्मल कोई शॉर्ट स्टोरी वगैरह हो, या फिर एस्ट्रोनॉमी और मेडिसिन में जो वर्क हो, इन सारी चीज़ों को ये पढ़ते थे। इन सारे के इनको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज था। अब भले ही इतने सारे हमारे टेक्स्ट को पढ़ रहे थे, लेकिन फिर भी इनका कहना था कि भाई ये अच्छे से नहीं लिखे गए, क्रिटिकल थे इनकी तरफ ये काफ़ी ज़्यादा। इनका कहना था कि इनमें और अच्छे से लिखा जाना चाहिए, इनको इम्प्रूव ये करना चाहते थे। अब यहाँ पे काफ़ी इंटरेस्टिंग बॉक्स हमारे सामने आता है। आज की डेट पे जब हम हिंदी बोलते हैं हम एक लैंग्वेज के बारे में सोचते हैं, हिंदू बोलते हैं हम एक रिलीजन के बारे में सोचते हैं, हमेशा से ऐसा नहीं था। ये टर्म हिंदू आता है एक ओल्ड पर्शियन वर्ड से, जो कि सिक्स्थ फिफ्थ सेंचुरी बीसी में सिंधु रिवर के ईस्टर्न रीजन को आ, के लिए यूज़ किया जा रहा था। फिर अरब्स आए, उन्होंने इस रीजन को बुलाया अल हिंद, यहाँ के लोगों को बुलाया हिंदी। फिर आए टर्क्स, इन्होंने यहाँ के लोगों को बुलाया हिंदू और यहाँ के रीजन को बुलाया हिंदुस्तान और यहाँ की लैंग्वेज को बुलाया हिंदवी। तो आप देख सकते हैं कि इन टर्म्स को रिलीजियस उसके लिए कभी यूज़ किया ही नहीं जा रहा था। ऐसे ही अगर आपको इस चीज़ में इंटरेस्ट आता है तो आप कभी सर्च करिएगा कि इंडिया टर्म कहाँ से आता है, भारत टर्म कहाँ से आता है, उसकी History भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। अब हम हमारे चैप्टर में आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इब्न बतूता की। इब्न बतूता की जो बुक है उसका नाम है रीला। अरेबिक में लिखी गई थी, जिसमें हमें फोर्टीन सेंचुरी में इंडियन सब कॉन्टिनेंट की जो सोशल और कल्चरल लाइफ थी इसके बारे में काफ़ी सारी डिटेल्स देखने को मिल जाती हैं। ये एक मोरक्कन ट्रैवलर थे। मोरक्को की एक सिटी तंजीर में इनका बर्थ हुआ था। इनकी जो फैमिली थी वो शरिया या फिर जो इस्लामिक रिलीजियस लॉ का जो सिस्टम होता है उसके नॉलेज के लिए काफ़ी ज़्यादा जानी जाती थी। एक काफ़ी रिस्पेक्टेबल और एक काफ़ी एजुकेटेड फैमिली थी। तो अपने ख़ानदान की प्रथा को आगे बढ़ाते हुए इन्होंने भी काफ़ी यंग एज से पढ़ना चालू कर दिया। काफ़ी सारा लिटरेचर, काफ़ी ज़्यादा फिलोसफिकल टेक्स्ट इन्होंने भी पढ़े, काफ़ी अच्छे ये भी एक स्कॉलर थे। लेकिन इनका कहना था कि किताबी कीड़ा बनना सही नहीं है। इनका मानना था कि जो एक्सपीरियंस आपको ट्रैवलिंग से मिलता है, जो नॉलेज आपको ट्रैवलिंग से मिलता है, वो आपको बुक्स नहीं दे सकती। तो इसलिए इनको ट्रैवलिंग करना काफ़ी ज़्यादा पसंद था। ट्रैवल करते रहते थे एक जगह से दूसरी जगह, इसलिए इस टाइटल में इनको बोला गया है ग्लोब ट्रॉटर, क्योंकि इन्होंने कई जगहों पे इंडिया इंडिया में और इंडिया के अलावा भी बहुत सारे दुनिया में ट्रैवल किया। तो हम देख लेते हैं इन्होंने कहाँ कहाँ ट्रैवल किया। थर्टीन थर्टी टू थर्टी थ्री में ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आए। इसके पहले ये मक्का की ट्रिप लगा चुके थे पिलग्रिमेज के लिए। इसके अलावा Syria, Iraq, Persia, Yemen, Oman और ईस्ट अफ्रीका के ट्रेडिंग पोर्ट्स, इतनी सारी जगहों पे ऑलरेडी ट्रेवल कर चुके थे। सेंट्रल एशिया से गुजरते समय ओवरलैंड ट्रेवल कर रहे थे, यानी कि रोड नेटवर्क से। बतूता पहुंचे सिंध 1333 में। सिंध हमारे नॉर्थ वेस्टर्न सब कॉन्टिनेंट का एक रीजन, वहां पे ये पहुंचे। इन्होंने काफ़ी ज़्यादा सुना था मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में, सुल्तान ऑफ दिल्ली थे ये। इन्होंने सुना था कि भाई ये काफ़ी बड़े एक पैट्रॉन हैं आर्ट्स और लेटर्स के। आर्ट्स और लेटर्स इसलिए लिखा गया है क्योंकि इसमें सारी चीज़ें आ गई, आर्ट आ गया, लिटरेचर आ गया, जितने लिटरेरी वर्क्स हो गए, इन सारे जितने भी आर्ट फॉर्म्स होते हैं, इन सारी चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा ये जो रूलर हैं वो पैट्रॉन किया करते थे। तो इस रेप्यूटेशन के बारे में इन्होंने सुना था, तो उन्होंने बोला भाई चलो इनके पास चलते हैं। तो ये गए दिल्ली, मुल्तान और ऊंच से निकलते हुए। जब ये दिल्ली पहुंचे तो यहाँ के जो सुल्तान थे वो इनसे काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो गए कि भाई ये तो बहुत बढ़िया एक स्कॉलर है, इतनी सारी नॉलेज है इनको। तो इसलिए इन्होंने एज काजी यानी कि दिल्ली का एज जज इनको हायर कर लिया। तो ये एज जज बन के काफ़ी सालों तक इन्होंने टाइम स्पेंड किया, लेकिन फिर इनके किंग के साथ पंगे हो गए, तो किंग ने इनको निकाल लिया और प्रिजन में डाल दिया। फिर जब मिसअंडरस्टैंडिंग इनकी सुल्तान के साथ थोड़ी क्लियर हुई तो वापस से इनको इंपीरियल सर्विस पे, रॉयल सर्विस पे लगा दिया गया।
1342 में इनको बोला गया कि जाओ भाई चाइना जाओ, एज इन्वॉय जाओ मंगोल रूलर के पास, यानी कि एज हमारे रिप्रेजेंटेटिव जाओ मंगोल रूलर के पास। तो इसके बाद ये फिर से इन्होंने अपनी जर्नी चालू कर दी और सीधा ये चाइना नहीं गए, बाकी कई जगहों पे ये गए। पहले ये गए मलाबार कोस्ट, मलाबार कोस्ट से ये गए मालदीव्स, मालदीव्स में ये 18 मंथ्स तक रहे एज काजी बन के, फिर ये गए श्रीलंका, फिर ये वापस आए मलाबार कोस्ट, वापस गए मालदीव्स, फिर इन्होंने अपना चाइना का मिशन चालू किया, लेकिन उसके पहले ये और बंगाल और असम भी गए। तो काफ़ी सारा इन्होंने ट्रैवलिंग करी। इसके बाद इन्होंने एक शिप ली सुमात्रा के लिए, यहाँ से इन्होंने दूसरी शिप ली चाइनीज़ पोर्ट टाउन जिसका नाम है नेक्स्ट पेज में जैतून जाने के लिए। जैतून जिसको आज की डेट में क्वांजू बुलाया जाता है, यहाँ पे ये पहुँचे। इसके बाद चाइना में भी बीजिंग तक ये गए, काफ़ी जगहों पे इन्होंने ट्रैवल किया, लेकिन चाइना में ये ज़्यादा देर कहीं पे भी रुके नहीं। 1347 में इन्होंने डिसीजन लिया कि भाई चलो वापस घर चला जाए, तो इसके बाद ये वापस घर निकल लिए। तो काफ़ी सारा ट्रैवलिंग इन्होंने इसके बीच में कर ली। इनके जो टेक्स्ट है, इनका जो अकाउंट्स है, उसको कंपेयर किया जाता है मार्को पोलो के अकाउंट्स के साथ, क्योंकि मार्को पोलो वेनिस से आए थे लेट थर्टीन सेंचुरी में, चाइना भी गए, इंडिया भी आए, इन्होंने भी टेक्स्ट लिखे, इसलिए इनके साथ इनको कंपेयर किया जाता है। इब्न बतूता ने अपने टेक्स्ट में लिखा क्या, इन्होंने जो कल्चर्स इनको नए नए मिल रहे थे, लोग मिल रहे थे, बिलीफ्स वैल्यूज मिल रहे थे, इनके बारे में जो भी ऑब्जर्व करते थे उसको अपने टेक्स्ट में लिख दिया करते थे। तो एक ग्लोब ट्रॉटर थे इन अ ट्रू सेंस, जिन्होंने फोर्टीन्थ सेंचुरी में अपनी इस जर्नी को स्टार्ट कर दिया था। ये बोलने में आसान है, लेकिन फोर्टीन्थ सेंचुरी में जो ट्रैवलिंग थी वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट भी थी और काफ़ी ज़्यादा रिस्की भी थी। इनके हमें इंसिडेंट्स भी देखने को मिलते हैं। पहले इन्होंने बताया हुआ है अपने टेक्स्ट में कि कितना टाइम लगता था। इन्होंने बताया है कि मुल्तान से दिल्ली जाने में फोर्टी डेज लगते थे, Sindh to Delhi fifty days, Daulatabad to Delhi forty days, Gwalior to Delhi ten days. जो डिस्टेंस हम आज की डेट में कुछ घंटों में कवर कर सकते हैं, उस टाइम पे इतने दिनों तक ट्रैवल इनको करना पड़ता था। और सिर्फ टाइम ज़्यादा नहीं लगता था, हैजार्डस भी था इनका ट्रैवलिंग, काफ़ी ज़्यादा अनसेफ था, रॉबर्स अटैक कर देते थे, इनको लूट लेते थे, इसलिए ये प्रेफर करते थे कि कारावान्स में ट्रैवल करें अपने दोस्तों के साथ। ये जो कारावान टर्म है, जब हम History में यूज़ करते हैं तो इसके मल्टीपल टर्म, इसके मीनिंग्स हो सकते हैं। एक इसका मीनिंग है कि हम व्हीकल को रेफर कर रहे हैं, दूसरा इसका मीनिंग यहाँ पे ये भी आता है कि जब आप लोगों के साथ ट्रैवल कर रहे हो, घोड़े वगैरह लेके, गाड़ी वगैरह लेके, उसको हम बोलते हैं कैरावान में ट्रैवल करना। तो इनका कहना था कि भाई कैरावान में प्रेफर करते थे ट्रैवल करना काफ़ी सारे लोगों के साथ, ताकि थोड़ा सा सेफ्टी रहे, लेकिन ऐसा नहीं था कि सेफ्टी मिल ही जाती थी। मुल्तान से दिल्ली ट्रैवल कर रहे थे तब इनके कारावान को अटैक कर दिया गया था। इनके काफ़ी सारे जो फेलो ट्रैवलर्स थे उनकी डेथ हो गई थी, जो बचे थे उनको भी काफ़ी ज़्यादा हार्म किया गया था, इंजर किया गया था। तो इसलिए इस टाइम पे ट्रैवल करना डिफ़िकल्ट तो था ही, रिस्की भी था। तो अभी तक एक चीज़ तो हमने देख ही ली है कि इब्न बतूता को ट्रैवल करना काफ़ी ज़्यादा पसंद था। North Africa, West Asia, Central Asia, Indian subcontinent, China, कितनी सारी जगहों पे इन्होंने इस टाइम पीरियड पे ट्रैवल किया।
इसके बाद जब ये वापस अपने मोरक्को नेटिव लैंड में पहुंचे तो वहाँ के जो लोकल रूलर थे इन्होंने बोला भाई कि जो भी ये बता रहे हैं, जो भी किस्से कहानियाँ सुना रहे हैं, उनको रिकॉर्ड करवाया जाए। तो इनकी चीज़ों को रिकॉर्ड किया गया था। ऑब्वियसली एक बहुत बड़ी जर्नी के बाद, बहुत इंपॉर्टेंट जर्नी के बाद ये वापस पहुँचे थे। अब हम बात करते हैं हमारे तीसरे ट्रैवलर फ्रांसवा बर्नियर के बारे में। लेकिन इसके पहले अगर ये जो क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं इनके आंसर्स भी आपको चाहिए तो उसके लिए हमारी ऑलरेडी FASNA PAKKA HAI की पूरी सीरीज आ चुकी है। तो EXPLANATION वीडियो देखने के बाद एफ पी एच वीडियो देखिए, आपका पूरा चैप्टर अच्छी तरीके से कंप्लीट हो जाएगा। इसकी पूरी प्लेलिस्ट आपको प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगी। अब हम हमारे टॉपिक पे वापस आते हैं। बर्नियर के ऊपर बढ़ने के पहले और भी कुछ ट्रैवलर्स आ रहे थे, उनकी हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। 1500 के बाद से काफ़ी सारे पोर्टुगीज इंडिया आ रहे थे। इंडिया के जो रिलीजियस प्रैक्टिसेस हैं, सोशल कस्टम्स हैं, इनके बारे में अपने अकाउंट्स लिख रहे थे। इनमें से एक काफ़ी फेमस है जेसुइट रॉबर्टो नोबिली। इन्होंने इंडिया में आके जो इंडियन टेक्स्ट थे इनको यूरोपियन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करने का काम भी किया। जेसुइट यानी कि जी, सोसाइटी ऑफ जीसस के मेंबर, जो कि एज मिशनरीज बाहर जाते थे क्रिश्चियनिटी वगैरह प्रमोट करने का, इस तरीके की एक्टिविटीज़ करने का काम किया करते थे। फिर एक काफ़ी famous Duarte Barbosa Portuguese writer थे। साउथ इंडिया को इन्होंने विजिट किया, यहाँ के ट्रेड और सोसाइटी के बारे में इन्होंने अपने अकाउंट्स लिखे। 1600 के बाद से काफ़ी सारे फ्रेंच, डच, English ट्रेवलर्स अब इंडिया आ रहे थे और अपने अकाउंट्स लिख रहे थे। इसमें से one of the most famous है जॉन बाप्टिस्ट टवर्नियर। ये एक फ्रेंच जूलर थे जिन्होंने इंडिया को एटलीस्ट 6 टाइम्स विजिट किया और काफ़ी ज़्यादा फैसिनेटेड थे इंडिया की ट्रेडिंग कंडीशंस को देख के। इन्होंने ओटोमन एम्पायर ईरान से अपने इंडिया को कंपेयर किया। तो यहाँ के बहुत सारे ट्रेवलर्स ऐसे भी थे जो इंडिया आके इंडिया में ही बस जाते थे। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है एक इटालियन डॉक्टर मनुची। ये इंडिया आए फिर वापस कभी गए ही नहीं। अब हम बात करते हैं हमारे फ्रांसवा की। ये एक फ्रेंचमैन थे, एक doctor, philosophical, political philosopher, historian थे, जो कि इंडिया में मुगल एम्पायर में आए थे काम की तलाश में कि भाई कुछ काम धंधा मिल जाए। इंडिया में इन्होंने 12 ईयर्स स्पेंड किए 1656 से लेके 68 तक, और काफ़ी ज़्यादा क्लोज रहे मुगल कोर्ट के, कुछ ना कुछ ये काम यहाँ पे करते रहे। पहले इन्होंने एज फिजिशियन काम किया हमारे प्रिंस दारा शिकोह, जो कि शाहजहां के सबसे एल्डेस्ट सन थे, उनको एज फिजिशियन सर्व किया। फिर दानिशमंद खान, एक अर्मीनियन नोबल थे हमारे मुगल कोर्ट में, उनके साथ एज इंटेलेक्चुअल, एज साइंटिस्ट इन्होंने वर्क किया। इनकी यहाँ साइड में पेंटिंग भी लगी हुई है। एक पेंटिंग है जहाँ पे फ्रांसवा को यूरोपियन कपड़े पहने हुए दिखाया गया है, और दूसरी पेंटिंग है जब फ्रांसवा फ्रैंकोइस हो गए, इंडियन ट्रेडिशनल क्लोथ में ये खड़े हुए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ये टेक्स्ट में लिखा क्या करते थे, किसके लिए लिखते थे, किस तरीके से लिखते थे। इन्होंने इंडिया के कई जगहों पे ट्रैवल किया और जो भी इनको दिखता था, जो भी ये ऑब्जर्व करते थे, वो अपने टेक्स्ट में लिखते थे। जनरली इंडिया को यूरोपियन सिचुएशंस के साथ कंपेयर ये अपने टेक्स्ट में कर रहे होते थे। इनके जो वर्क्स हैं इनको इन्होंने डेडिकेट किया है फ्रेंच किंग लुइस 14 को, और ज़्यादातर जो इनके वर्क्स हैं वो लेटर फॉर्म्स में लिखे गए हैं। ऐसा लगता है कि किसी ऑफिशियल को, किसी मिनिस्टर को ये लेटर लिख के दे रहे हैं।
यहाँ पे हमें देखने को मिलता है ज़्यादातर जो इनका वर्क है उसमें ये इंडिया की बुराई कर रहे हैं। कंपैरिजन में इंडिया को एज इन्फीरियर दिखाया गया है और यूरोप को एज वेल डेवलप्ड सुपीरियर दिखाया गया है। हालांकि ये सब जो टेक्स्ट होते हैं वो हमेशा एक्यूरेट नहीं लिख, लिखे होते हैं। लेटर फॉर्म में किसी मिनिस्टर वगैरह को लिख रहे हैं तो बुराई थोड़ी ना कर देंगे यूरोप की, तो इसलिए ये हमेशा फैक्चुअली हम इनको नहीं देख सकते। हालांकि हमें ये भी देखने को मिलता है कि इनकी जो राइटिंग्स थी वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो गई थी, काफ़ी ज़्यादा इनको पढ़ा जा रहा था। बर्नियर के जो वर्क्स हैं वो फ्रांस में 1670-71 में पब्लिश किए गए थे, फिर English, डच, जर्मन, इटालियन में ट्रांसलेट किए गए अगले 5 इयर्स के टाइम पीरियड में। 1670 से 1725 तक इनके अकाउंट को 8 टाइम्स फ्रेंच में रीप्रिंट किया गया और 1684 तक 3 टाइम्स English में रीप्रिंट किया गया। बेसिकली इनके अकाउंट्स की डिमांड्स बहुत ज़्यादा थी, बहुत सारे लोग इनको पढ़ रहे थे, इसलिए बार-बार इनके अकाउंट्स को रीप्रिंट किया जा रहा था। लेकिन अरेबिक और पर्शियन में हमें देखने को मिलता है कि जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स थे, यानी कि जो हैंड रिटन टेक्स्ट था, सिर्फ उसी को सर्कुलेट किया जा रहा था। यहाँ पे ज़्यादा डिमांड नहीं थी, यहाँ पे ज़्यादा, अ, प्रिंटिंग नहीं हो रही थी। 1800 तक तो इनको पब्लिश भी नहीं किया गया था। तो ये हो गया इनके सारे अकाउंट्स के बारे में। अभी तक हमने बहुत सारे राइटर्स की बात कर ली है, तो अब हो क्या रहा था, इनके वर्क्स यूरोप में और बाकी जगहों पे पढ़े जा रहे थे, तो इंडिया की एक इमेज बन रही थी, जो भी ये लोग लिख रहे थे उसको बाहर देखा जाता है कि हाँ इंडिया ऐसा होगा, इस तरीके के कल्चर्स होंगे, ये वो ये वो, लेकिन ये हमेशा फैक्चुअल नहीं थे। फिर जब 1750 के बाद से इंडियन ट्रैवलर्स बाहर गए, इंडियन ट्रैवलर्स ने इस इमेज को देखा तो उन्होंने भी भाई बोला कि भाई ये तो सही नहीं है, हमें इंडिया को रिप्रेजेंट करना चाहिए। तो उन्होंने भी अपने टेक्स्ट लिखना चालू किए, अपने वर्जन्स लिखना चालू किए चीज़ों के बारे में, अपने ओपिनियंस दिए, अपनी चीज़ें बताई। अभी तक इस चैप्टर में हमने देखा है कि अलग-अलग रीजन से ट्रैवलर्स इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आ रहे थे। हमारे यहाँ के जो प्रैक्टिसेस और ट्रेडिशंस हैं उनको अपने रीजन के प्रैक्टिसेस वगैरह से कंपेयर करने की कोशिश करते थे। इन सभी का अपना अपना एक तरीका था, चीज़ों को देखने का एक नज़रिया था, किस तरीके से ये लोग अपने अकाउंट में एक्सप्रेस करते थे चीज़ों को, उनकी एक स्ट्रेटजी से ये लोग फॉलो कर रहे होते थे। कई प्रॉब्लम्स भी इनको फेस करनी पड़ती थी। अल बरूनी ने कुछ बैरियर्स बताए हैं जो इनके सामने आ रहे थे, जो इनको इंडियन सब कॉन्टिनेंट को समझने के लिए फेस करने पड़ रहे थे। सबसे पहला बैरियर इन्होंने बताया यहाँ की लैंग्वेज। इन्होंने बताया कि जो संस्कृत है वो अरेबिक और पर्शियन से काफ़ी ज़्यादा अलग है, तो जो संस्कृत ट्रेडिशंस के आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट्स हैं उनको इन लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करना ईजी नहीं है। तो ये एक पहला बैरियर था। इन्होंने संस्कृत का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी दिया कि अगर आपको संस्कृत सीखना है तो आपके सामने काफ़ी सारे चैलेंजेस आएंगे। पहली बात तो संस्कृत में एक ही चीज़ को डिस्क्राइब करने के अलग-अलग तरीके हैं, अलग-अलग वर्ड्स हैं। इसके अलावा बहुत सारे सिनोनिम्स वगैरह हैं, बहुत सारे ऐसी कॉम्प्लेक्सिटीज इस लैंग्वेज में। तो ये इनका पहला बैरियर था। इसके बाद दूसरा बैरियर इन्होंने बताया कि यहाँ के जो लोग हैं ये अलग अलग प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, रिलीजियस बिलीव्स और प्रैक्टिसेस हर रीजन में डिफरेंट हमें देखने को मिल जाते हैं। तो ये इनका दूसरा बैरियर था। और तीसरा बैरियर था कि यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी ज़्यादा सेल्फ एब्जॉर्ब्ड है एंड हेंस इंसुलर है, यानी कि ये लोग बाकी के जो ट्रेडिशंस हैं उनमें ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, अपने कल्चर को आउटसाइडर्स के साथ शेयर करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है। तो इनके बीच में उतना ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा था, उतनी ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो पा रही थी, क्योंकि ये लोग थोड़े आइसोलेटेड टाइप के कम्युनिटी थे, ऐसा इनका कहना था। तो ये तीन बैरियर्स इन्होंने बताए थे। हालांकि इन्होंने बता तो दिया कि भाई ये बैरियर थे, फिर भी अल बिरूनी ने मोस्टली ब्राह्मण्स के जो वर्क्स थे उन्हीं को यूज़ किया हमारे सब कॉन्टिनेंट को समझने के लिए। तो भले ही इन्होंने बोला कि संस्कृत काफ़ी डिफिकल्ट है, आइडियाज़ ट्रांसलेट नहीं कर पा रहे, उन्हीं को ये यूज़ कर रहे थे। हमें ये देखने को मिल जाता है कि इनके टेक्स्ट में वेद, पुराण, भगवत गीता, पतंजलि के वर्क्स, मनुस्मृति, इन सारे टेक्स्ट के रेफरेंसेस इन्होंने यूज़ किए हुए हैं। फिर बिरूनी ने हमारे यहाँ के कास्ट सिस्टम को देखा और इसको इन्होंने बाकी सोसाइटीज़ के साथ कंपेयर करने की कोशिश करी। इन्होंने बोला कि पर्शिया में भी ऐसा ही सिस्टम है सोशल डिविजन्स का, जहाँ पे फोर सोशल कैटेगरीज देखने को मिलती हैं। पहली कैटेगरी जिसमें नाइट्स और प्रिंसेस हैं, दूसरी में मंक्स, फायर प्रीस्ट और लॉयर्स, तीसरी में फिजिशियंस, एस्ट्रोनॉमर्स और साइंटिस्ट, और चौथी में पेजेंट्स और आर्टिजन्स। बेसिकली ये बोल रहे थे कि एक इंडिया का यूनिक सिस्टम नहीं है, बाकी सोसाइटीज़ में भी हमें ऐसा सिमिलर सोशल डिविजन्स देखने को मिल जाते हैं। फिर इन्होंने इस्लाम के बारे में बताया कि इस्लाम में सारे मैन को इक्वली ट्रीट किया जाता है, सभी लोग इक्वल हैं, उनके बीच में डिफरेंस सिर्फ इतना है कि कौन कितनी डिवोशन रखता है गॉड की तरफ, बाकी इसके अलावा सारे लोगों को इक्वल कंसिडर किया जाता है। एक चीज़ और यहाँ पे बॉक्स में आपको देखने को मिल रही है कि सारी जो चीज़ें इनको बताई जाती थी ना, इनको ये लोग मान नहीं लिया करते थे। इनको एक आइडल के बारे में बताया गया कि एक वुडन फिगर है, ये कई सालों से सर्वाइव करे, तो इन्होंने इसको एक्सेप्ट नहीं किया, इन्होंने क्वेश्चन किया कि कैसे ऐसे हो सकता है कि एक वुड का बना हुआ आइडल इतने सालों तक सर्वाइव कर जाए। तो इन्होंने इस तरीके से कई चीज़ों को क्वेश्चन किया, कई चीज़ों को डिसअप्रूव भी किया। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो कास्ट सिस्टम है, एक तरफ इन्होंने बताया कि हाँ बाकी सोसाइटीज़ में भी ऐसे डिविजन्स हैं, लेकिन हमारे यहाँ का कास्ट सिस्टम में जो इम्प्योरिटी का जो नोशन था, कि जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किया था कि ब्राह्मण्स कुछ कैटेगरीज को, कुछ लोगों को इम्प्योर मानते थे और खुद को प्योर मानते थे, इसको इन्होंने एकदम डिसअप्रूव किया। इनका कहना था कि नेचर में हर वो चीज़ जो इम्प्योर होती है वो वापस प्योर भी हो सकती है और जनरली हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल सन एयर को क्लीन कर देता है, सी वाटर का जो सॉल्ट होता है वो उसको पल्यूट होने से बचाता है। इस तरीके से हर नेचर की चीज़, हर अर्थ में जो चीज़ है वो वापस प्योर हो जाती है। अगर ऐसा ना हो रहा होता तो अर्थ में लाइफ पॉसिबल ही नहीं थी। तो इन्होंने बोला कि जो हमारा चीज़ है कास्ट सिस्टम में हमारे इम्प्योरिटी का नोशन है, ये एकदम लॉज ऑफ नेचर के अगेंस्ट है और ये सही नहीं है। लेकिन अब इनकी जो पूरी अंडरस्टैंडिंग है हमारे कास्ट सिस्टम की, हमारे सोशल कैटेगरीज की, हमारे सोशल स्ट्रक्चर की, ये पूरी की पूरी आई थी ब्राह्मणिकल जो संस्कृत टेक्स्ट थे उनके थ्रू।
लेकिन सोशल रियलिटी में ऐसा सब कुछ एकदम इतने रिजिडली फॉलो नहीं किया जाता था। हमें सोशल रियलिटीज़ में काफ़ी डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जांपल एक अंत्याजा कैटेगरी है जिसका लिटरल मीनिंग है born outside the system. Generally इनको ब्राह्मणिकल टेक्स्ट में बोला जाता है कि आपको पूरे सिस्टम से बाहर रहना है, इनको किसी चीज़ में इंक्लूड नहीं किया जाता था। लेकिन अगर हम रियलिटी देखें तो ये वो लोग थे जो पेजेंट्स और ज़मींदार के अंडर में एज चीप लेबर काम कर रहे थे। तो इकोनॉमिकली ये लोग इन्वॉल्व थे एक्टिविटीज़ में, लेकिन अकॉर्डिंग टू द टेक्स्ट इनको एक्सक्लूड किया जाना चाहिए। तो सोशल रियलिटीज़ कई बार डिफरेंट होती थी और कई बार जो इनकी अंडरस्टैंडिंग थी हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, ये एकदम गलत भी होती थी। तो हम बात करते हैं इब्न बतूता की। फोर्टीन सेंचुरी में जब ये दिल्ली आए तब ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा कम्युनिकेशन हो चुका था, नेटवर्क काफ़ी बढ़ चुका था। ईस्ट में चाइना, नॉर्थ वेस्ट में अफ्रीका, वेस्ट में यूरोप, इन सारी जगहों के साथ हमारा सब कॉन्टिनेंट भी कम्युनिकेशन लिंक्स इस्टेब्लिश कर चुका था। यानी कि काफ़ी सारे लोग इधर उधर ट्रैवल कर रहे थे, आइडियाज़ शेयर किए जा रहे थे। इब्न बतूता भी काफ़ी ज़्यादा ट्रैवल किए कई जगहों पर, बहुत सारे लोगों से मिले, बहुत सारी जगहों पर गए, श्राइन्स विजिट किया, स्कॉलर्स को विजिट किया, रूलर्स को विजिट किया, का, काफ़ी टाइम तक एज काजी भी सर्व किया। इनको हमारे यहाँ का कॉस्मोपॉलिटन जो कल्चर है वो बड़ा अच्छा लगता था। इसका मीनिंग हमारे अर्बन सेंटर्स में काफ़ी डाइवर्सिटी थी, अलग-अलग जगह का लो, के लोग थे, अलग-अलग लैंग्वेज, अरेबिक, पर्शियन, टर्किश और बाकी कई लैंग्वेज बोलने वाले लोग थे। आइडियाज़, इन्फॉर्मेशन शेयर हो रहे थे, एनेक्डोट्स शेयर हो रहे थे। एनेक्डोट्स यानी कि स्टोरीज़ वगैरह। इन स्टोरीज़ के थ्रू इन्हें, इन्हें काफ़ी कुछ पता चला, काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में सुनने मिला। किंग्स के बारे में कि कैसे कोई किंग बहुत ज़्यादा रिलीजियस है, कोई क्रूएल है, कोई जेनरस है। ऑर्डिनरी मैन और वेमेन के लाइफ के बारे में स्टोरीज होती थी जो इन्हें सुनने को मिलती थी। और इन स्टोरीज में एक चीज़ क्या कॉमन है कि जो अनफेमिलियर चीज़ें हैं, जो सुनने वाले के लिए कुछ नई चीज़ है, उसको काफ़ी ज़्यादा हाईलाइट करके बताया जाता था। यही चीज़ हमें इब्न बतूता के टेक्स्ट में भी देखने को मिलती है। फॉर एग्जाम्पल, इब्न बतूता ने अपने टेक्स्ट में कोकोनट और पान का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। अब इनके जो रीडर्स हैं उन्होंने तो कभी पान नहीं खाया, उन्होंने तो कभी कोकोनट नहीं देखा, तो इसको कैसे ये रिप्रेजेंट करते हैं, ये इनकी स्किल्स को दिखाता है और इनकी एक वन ऑफ द स्ट्रेटेजीज है कि कैसे अनफेमिलियर चीज़ों को ये अपने टेक्स्ट में बता रहे हैं। तो आप पॉज करके इन डिस्क्रिप्शन को भी देख सकते हैं। एक पान और एक कोकोनट का डिस्क्रिप्शन है जहाँ पे ये कम लिंक्स बिठा रहे हैं कि कैसे पान को कंपेयर कर रहे हैं अलग-अलग चीज़ों से अपनी ऑडियंस को एक्सप्लेन करने के लिए। इसके बाद इन्होंने बोला कि हमारा जो सब कॉन्टिनेंट है यहाँ पे काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ है, अगर आप काम करना चाहते हो, आप में स्किल है, रिसोर्सेस है, तो आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी। यहाँ की जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा डेंसली पॉपुलेटेड है लेकिन प्रॉस्परस है। हाँ, बीच बीच में कभी कभार वॉर्स वगैरह हो जाती है, अटैक्स हो जाते हैं, लेकिन इन जनरली काफ़ी प्रॉस्परस यहाँ की सोसाइटी है।
बतूता ने बताया कि यहाँ की जो सिटीज़ हैं, यहाँ की रोड्स काफ़ी ज़्यादा क्राउडेड है, काफ़ी सारी पॉपुलेशन है यहाँ पे। यहाँ का जो मार्केट है काफ़ी कलरफुल है, बहुत सारा गुड्स देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारा सामान यहाँ पे देखने को मिल जाता है। दिल्ली को इन्होंने बोला कि काफ़ी बड़ी जगह है, काफ़ी ज़्यादा इसकी पॉपुलेशन है, मे बी इंडिया में सबसे ज़्यादा है, लेकिन जो दौलताबाद है वो कोई कम नहीं है, साइज़ वाइज ये भी दिल्ली के बराबर ही है। फिर जो हमारे अर्बन सेंटर्स के बाजार्स थे, हमारे मार्केट प्लेस वगैरह, यहाँ पे सिर्फ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ नहीं होती थी बल्कि सोशल और कल्चरल एक्टिविटीज़ भी हो रही थी। यहाँ पे हमें मॉस्क और टेम्पल्स देखने को मिलते हैं। इसके अलावा डांसर्स, म्यूजिशियंस और सिंगर्स के लिए प्लेसेस मार्क देखने को मिलती है, यहाँ पे उनके परफॉर्मेंस वगैरह होते होंगे। इब्न बतूता ने ये तो बताया कि जो हमारी सिटीज़ हैं काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्पेरस हैं, लेकिन ये नहीं बताया कि क्यों है, कैसे हैं। इसको हमारे हिस्टोरियंस ने फिगर आउट किया टेक्स्ट पढ़ के कि मे बी ये लोग जो विलेजेस का जितना भी सरप्लस होता होगा उसको सीज कर लेते होंगे, उसको कैप्चर कर लेते होंगे, इसलिए इतने ज़्यादा प्रॉस्पेरस ये सेंटर्स हैं। अब बतूता ने फिर इंडियन एग्रीकल्चर के बारे में बताया कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, यहाँ पे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है क्योंकि यहाँ की जो फर्टाइल सॉइल है वो काफ़ी ज़्यादा फर्टाइल है, जिसके कारण यहाँ के जो हमारे पेजेंट्स हैं वो एक ही साल में दो क्रॉप्स ग्रो कर लेते हैं। इन्होंने बताया कि जो सब कॉन्टिनेंट है ये पूरे एशियन रीजन में काफ़ी ज़्यादा ट्रेड वगैरह भी करता है, तो इसलिए यहाँ के वेस्ट एशिया और साउथ ईस्ट एशिया यहाँ पे हमारे इंडिया के जो प्रोडक्ट्स हैं उनकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, जिसके कारण हमारे जो आर्टिजन्स हैं, जो मर्चेंट्स हैं, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट भी अर्न करते हैं। स्पेशली इंडियन जो टेक्सटाइल है ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे डिमांड में है, स्पेशली कॉटन के जो क्लॉथ हैं, fine muslin, silk, brocade, satin, ये सारे क्लॉथ के टाइप्स हैं, ये सारे काफ़ी ज़्यादा डिमांड में थे। इब्न बतूता ने बताया कि कुछ मसलिन्स के टाइप्स तो इतने ज़्यादा महंगे थे कि सिर्फ रिच लोग, नोबल लोग ही इनको अफोर्ड कर सकते थे, ऑर्डिनरी लोग तो अफोर्ड भी नहीं कर सकते। वैसे जितने भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिल रहे हैं सारे क्वेश्चंस आपको पॉज करके पढ़ते जाना है। इससे होगा ये कि जो टॉपिक्स के क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ये आपको समझ में आ जाएगा। और वैसे दो चीज़ें और, पहली चीज़, ये वीडियो देखने के बाद आपको हमारी FASNA PAKKA HAI सीरीज़ देखना है, मस्ट वॉच सीरीज़ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर प्लेलिस्ट पूरी जो हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में बनी रखी है वहाँ से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पे सारे क्वेश्चंस और आंसर्स हम उनके डिस्कस कर रहे होंगे। और दूसरी चीज़, अगर आपको आंसर राइटिंग में प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए हमारा कोर्स आ चुका है। प्ले स्टोर से The Twin Bros ऐप आप डाउनलोड करेंगे, वहाँ से आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। ये हमारा कोर्स है, मस्ट है अगर आपको आंसर राइटिंग में थोड़ी सी भी दिक्कत है तो। अब हम हमारे टॉपिक पर बढ़ते हैं। इब्न बतूता ने हमारे पोस्टल सिस्टम के बारे में भी डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। जो हमारे यहाँ के मर्चेंट्स थे, जो ट्रेड वगैरह करते थे, इनको जो स्टेट होता था, जो सुल्तान्स वगैरह होते थे, वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते थे। ट्रेड रूट्स में इंस और गेस्ट हाउस देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा ये पोस्टल सिस्टम का यूज़ करते थे। मनी अगर मनी, इंफॉर्मेशन या फिर गुड्स इनको देना है कहीं दूर लॉन्ग डिस्टेंस पे या फिर लेना है, उसके लिए पोस्टल सिस्टम यूज़ करते थे, जो कि एज पर इब्न बतूता काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट था। इन्होंने बताया कि जो पोस्टल सिस्टम था वो इन्फॉर्मेशन बहुत जल्दी शेयर कर देता था। फॉर एग्जाम्पल, दिल्ली, सिंध से दिल्ली तक पहुंचने में फिफ्टी डेज लगते थे जनरली, लेकिन किंग्स वगैरह के, सुल्तान्स वगैरह के जो स्पाइज होते थे वो अपनी रिपोर्ट्स या फिर कोई भी इंफॉर्मेशन सिर्फ पाँच दिन में पहुंचा देते थे। तो इससे समझ में आता है कितना ज़्यादा एफिशिएंट पोस्टल सिस्टम हमारे यहाँ चल रहा था। इन्होंने इसका पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। इन्होंने बताया कि दो टाइप के सिस्टम थे, एक बाय हॉर्सेस ये लोग ट्रेवल करते थे कोई भी इंफॉर्मेशन गुड्स वगैरह पहुंचाने के लिए, और दूसरा सिस्टम था जहाँ पे लोग दौड़ के इंफॉर्मेशन लेके जाते थे। इसमें होता क्या था, एक जन ने इंफॉर्मेशन या गुड्स जो भी है वो लिया और दौड़ना चालू किया फुल स्पीड में, थोड़ी देर बाद दूसरा आएगा उसने दौड़ना चालू किया, तीसरा, चौथा, और इस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचते थे। And surprisingly enough by foot information और गुड्स ज़्यादा जल्दी पहुंचते थे कंपैरेटिवली बाय हॉर्सेस। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग हमारे यहाँ का पोस्टल सिस्टम था। अभी तक हमने इतनी बात करी इब्न बतूता की, हमने वहाँ पे क्या देखा कि उनको जो भी चीज़ें अमेजिंग लग रही हैं, जो भी इंस्पायरिंग लग रही हैं, एक्साइटिंग लग रही हैं, उन चीज़ों का वो डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं। फ्रांसवा बर्नियर एकदम अलग थे, इनको कंपैरिजन्स करना था, कॉन्ट्रास्ट दिखाना था इंडिया और यूरोप के बीच में। यूरोप में भी फ्रेंचमैन थे तो यूरोप, इंडिया और फ्रांस के बीच में कॉन्ट्रास्ट दिखाना था, जनरली इंडिया को इन्फीरियर दिखाना था। तो इनको जो भी चीज़ें डिप्रेसिंग लगती थी, जो भी प्रॉब्लम्स दिखती थी, जिस भी चीज़ को ये इन्फीरियर दिखा सकते थे, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन लिख रहे थे। ऐसे लगता है कि मे बी पॉलिसी मेकर्स और इंटेलिजेंसिया जो हमारा फ्रांस का है उसको एज लेटर फॉर्म में लिख रहे हैं कि भाई देख लो भाई ये सारे गलत डिसीजन है, ये सारी गलत चीज़ें हैं, ये आपको नहीं करनी है, राइट डिसीजंस लेने के लिए इन्फ्लुएंस करने की ये कोशिश कर रहे हैं अपने टेक्स्ट के थ्रू। बर्नियर ने मुगल एम्पायर में कई जगहों पर विजिट किया, अपने ऑब्जर्वेशंस किए, कई चीज़ों को इन्होंने क्रिटिसाइज़ किया, बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने अपने टेक्स्ट में दिखाया। और जो मुगल थे सिर्फ इनकी History को ये देख नहीं रहे थे, ये मुगल की History को वर्ल्ड History के साथ वर्ल्ड टाइम फ्रेम में लिंक करने की कोशिश कर रहे थे कि भाई इंडिया में इस टाइम पे मुगल इंडिया में ये हो रहा था, हमारे यूरोप में ये हो रहा था। ये यहाँ पे इनको कंपेयर करने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें वो यूरोप को एज सुपीरियर एज बेटर दिखाते थे, हमारे मुगल इंडिया को इन्फीरियर दिखाते थे। ये अपने जो टेक्स्ट है उसमें बाइनरी ऑपोजिशन का मॉडल फॉलो कर रहे थे। बाइनरी ऑपोजिशन यानी कि इन्होंने मुगल इंडिया और यूरोप का History ले ली और इसको एक दूसरे के ऑपोजिट दिखाने कि भाई ये ऐसा है, ये जस्ट इसका ऑपोजिट है। इसमें भी ये सिर्फ दिखा नहीं रहे, सिर्फ कंपेयर नहीं कर रहे हैं, हायरार्किकल ऑर्डर भी बता रहे हैं कि भाई मुगल ऐसा है, इसके ऑपोजिट यूरोप ऐसा है जो कि सुपीरियर है और मुगल इंडिया इंफीरियर है, ये हायरार्की में इससे ऊपर है, इससे बेटर है। तो इंडिया को ये हर तरीके से वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ कंपेयर करके इंफीरियर दिखाने की कोशिश कर रहे थे। According to Bernier, Mughal India और यूरोप में सबसे बड़ा एक अंतर ये था कि मुगल इंडिया में प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं थी, जिसको ये काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट किया करते थे। इनको लगता था कि हमारे इंडिया में जो मुगल एम्परर होता है वो सारी की सारी रिसोर्सेज होल्ड करता है, हेंस क्राउन ओनरशिप है। जो मुगल एम्पायर है उसके अंडर में सारी रिसोर्सेज है, सारा लैंड है जो अपने नोबल्स को वो दे रहा है, लोगों को रेंट पे दे रहा है।
ये प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि ये इनको लगता था, ये एक्चुअल में था नहीं। इनको क्या लग रहा था कि जो क्राउन ओनरशिप है इसके कारण पूरा जो सोसाइटी का स्ट्रक्चर है वो ख़राब हो रहा है, इकोनॉमी एकदम ख़राब हो रही है। बर्नियर का अकेला का ये थिंकिंग नहीं थी। सिक्सटीन और सेवनटीन सेंचुरी में जितने भी ट्रैवलर्स हमारे इंडिया में आए थे उनके अकाउंट्स में हमें यही थॉट देखने को मिलता है। सबको लग रहा था कि यहाँ पे क्राउन ओनरशिप है, सब क्राउन ओनरशिप की बुराई कर रहे थे। बर्नियर ने क्या बोला कि यहाँ पे क्राउन ओनरशिप है, सारा का सारा लैंड तो किंग का है, तो लोग इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करते ही नहीं है कि अपने बच्चों के लिए इन्वेस्टमेंट कर दें, इसलिए यहाँ पे लोग इन्वेस्टमेंट करना ही नहीं चाहते हैं क्योंकि उनका खुद का लैंड नहीं है, इसलिए यहाँ पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं होता। तो प्राइवेट प्रॉपर्टी के लॉसेस ये बताते हैं। इन्होंने बोला कि हमारे वेस्टर्न यूरोप में इंप्रूविंग लैंडलॉर्ड्स की कैटेगरी आई थी। ये वो लोग थे जो अपने लैंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहते थे ताकि इनका एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस इंप्रूव हो। ये कैटेगरी इंडिया में डेवलप हो ही नहीं पा रही है क्योंकि यहाँ पे क्राउन ओनरशिप है। यहाँ पे सारे जितने भी लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं, एग्रीकल्चर लैंड का भी रुइनेशन हो रहा है, उन लोगों का भी रुइनेशन हो रहा है, यहाँ पे ऑपरेशन हो रहा है पेजेंट्री और जितने भी लोग हैं उनका, यहाँ पे जितने भी लोग हैं सबका लिविंग स्टैंडर्ड एकदम गिरता चला जा रहा है। सिर्फ जो रूलिंग एरिस्टोक्रेसी है, जो नोबल्स हैं, जो रूलिंग एलिट्स हैं, उनका प्रॉफिट हो रहा है, बाकी सोसाइटी का, पूरे सोशल स्ट्रक्चर का, पूरे इकोनॉमिक स्ट्रक्चर का डिग्रेडेशन सोसाइटी में हो रहा है, सब कुछ क्राउन ओनरशिप के कारण। आपने इन्हीं बिलीव्स के चलते बर्नियर ने इंडियन सोसाइटी को डिस्क्राइब करने के लिए बोला कि यहाँ पे बहुत सारे गरीब लोगों के मासेस हैं जिनको कुछ सुपर रिच लोग, कुछ एलिट्स रूल करते हैं, यहाँ पे कोई भी मिडल स्टेट नहीं है। इनका कहना था कि बीच की कोई कैटेगरी है ही नहीं, या तो एकदम गरीब लोग हैं या तो एकदम रिच लोग हैं जो रूल कर रहे हैं, जो किंग्स की क्लास है। इसके बीच में कोई ऐसी कैटेगरी नहीं है जो कि डेवलप होना चाहिए, मिडल मैन कोई है ही नहीं। यहाँ के हमारे मुगल एम्पायर को इन्होंने डिस्क्राइब करने के लिए काफ़ी हार्श वर्ड्स यूज़ किए। किंग को बोला the king is king of beggars and barbarians. जो सिटीज और टाउन्स वगैरह हैं वो भी डिस्ट्रॉय हो रही हैं, कंटेमिनेटेड विथ इल एयर, यानी कि यहाँ पे बीमारियाँ वगैरह फैल रही हैं, पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। जो फील्ड्स हैं over spread with bushes and full of pestilential marshes, यानी कि फील्ड जहाँ पे एग्रीकल्चर किया जाना चाहिए वहाँ पे कई जगहों पे पानी भरा हुआ है, कई जगहों पे बुशेस उग रही हैं, उनको कंट्रोल नहीं किया जा रहा है। बेसिकली ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी अच्छा स्ट्रक्चर नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, ये सारी जो प्रॉब्लम्स है वो क्राउन ओनरशिप ऑफ लैंड की वजह से आ रही है। लेकिन इंटरेस्टिंगली इनफ जो हमें मुगल डॉक्यूमेंट्स मिलते हैं, for example Abul Fazl sixteen century के अकबर के रेन के क्रॉनिकलर थे, इन्होंने अकबर के रेन को काफ़ी ज़्यादा डिस्क्राइब किया था टेक्स्ट में, इनके बारे में हम आगे के चैप्टर्स में पढ़ रहे होंगे। इन्होंने जो डिस्क्राइब डिस्क्रिप्शन दिया है वो एकदम अलग है। ये बताते हैं कि जो रेवेन्यू लिया जा रहा है it is as a remuneration of sovereignty. Basically revenue rent नहीं लिया जा रहा है या फिर लैंड का कोई टैक्स नहीं लिया जा रहा है, बल्कि जो किंग आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है उसके बदले में फीस ली जा रही है। हो सकता है यूरोपियन ट्रेवलर्स को ऐसा लगता हो कि रेंट लिया जा रहा है क्योंकि जो फीस थी, ये जो रेवेन्यूज थे काफ़ी ज़्यादा हाई होते थे, लेकिन इन टेक्स्ट टेक्स्ट के थ्रू क्या पता चलता है कि मुगल किंगडम में जो लैंड है वो तो लोगों का ही है, लेकिन उसके बदले में जो प्रोटेक्शन वहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं उसके बदले में ये लोग फीस चार्ज कर रहे थे। जनरली जो क्रॉप होता था उस पर टैक्स लगाया जाता था। इसके बारे में हम इस चैप्टर में बात नहीं करेंगे, हम आगे कर रहे होंगे।
अभी हम बर्नियर के ऊपर वापस आते हैं कि कैसे बर्नियर के जो आइडियाज़ थे वो वेस्टर्न वर्ल्ड को भी काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रहे थे। एटीन सेंचुरी के बाद हमें देखने को मिलता है। For example French philosopher Montesquieu, इन्होंने ओरिएंटल डिस्पोट डिस्पोटिज्म के अपने अकाउंट्स लिखे। इसमें इन्होंने बताया कि जो जो एशिया है, यहाँ पे जो रूलर होता है जिसको ओरिएंट या फिर ईस्ट बुलाते हैं, इसके पास एब्सोल्यूट अथॉरिटी होती है अपने सब्जेक्ट्स के ऊपर। जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनकी एकदम कंडीशन ख़राब है, उनको किंग के अंडर में एकदम पॉवर्टी में रहना पड़ता है। प्राइवेट प्रॉपर्टी कोई है ही नहीं, जितनी भी प्रॉपर्टी है वो किंग के अंडर लाई करती है और सिर्फ किंग और उसके जो नोबल्स हैं वो ठीक से सर्वाइव कर रहे हैं, बाकी सारे लोगों को सर्वाइवल मोड में रहना पड़ता है, एकदम ख़राब कंडीशन में जीना पड़ता है। सिमिलर हमें देखने को मिलता है कार्ल मार्क्स ने एशियाटिक मोड ऑफ प्रोडक्शन, इन्होंने मॉन्टेस्क्यू को थ्योरी को ही आगे बढ़ाया नाइनटीन सेंचुरी में। इन्होंने बोला कि इंडिया और बाकी जो एशियन कंट्रीज थी कॉलोनियलिज्म के पहले यहाँ पे क्या होता था, जितना भी सरप्लस है, जितना भी प्रॉफिट बन रहा है वो सारा का सारा किंग हड़प लेता था। तो यहाँ पे सोसाइटीज़ में हमें ऑटोनॉमस और इजेलिटेरियन कम्युनिटीज़ देखने को मिलने लगी हैं। ऑटोनॉमस यानी कि अपने डिसीजन से लोग खुद ले रहे थे, और इजेलिटेरियन यानी कि इक्वलिटी यहाँ पे थी कि सारे लोग इक्वल हैं, सारा का सारा प्रॉफिट तो किंग हड़प ले रहा है। जो इंपीरियल कोर्ट होता था यानी कि किंग का जो कोर्ट होता था वो इन कम्युनिटीज़ को एक्सेप्ट भी करता था कि भाई ठीक है, आप अपने डिसीजन खुद से लो, अपना काम खुद से करो, जब तक आप हमें सरप्लस पूरा दे रहे हो, जब तक आपका सरप्लस रुक नहीं रहा है तब तक आप करते रहो, हम कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। और इसको एक स्टैग्नेंट सिस्टम बोला जाता था, लेकिन रियलिटी इससे काफ़ी ज़्यादा अलग थी। आगे के चैप्टरों में हम इन रियलिटीज़ को देख रहे होंगे जहाँ पे हम इंडियन सोसाइटी के रूरल स्ट्रक्चर को एक्चुअली में समझ रहे होंगे। यहाँ पे बहुत सारे डिफरेंट कैटेगरीज थे जिनके पास अलग अलग पावर थी। ऐसा नहीं था कि सिर्फ गरीब और किंग है, ऐसा नहीं था कि इगैलिटेरियन सोसाइटी है। हमें बहुत सारे डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। एक तरफ हम बात करेंगे ज़मींदार की, जिनके पास काफ़ी सारे पावर्स होते थे, इनके अंडर में बहुत सारे विलेजेस होते थे। दूसरी तरफ सबसे पुअर हम बात करेंगे कि कैसे अनटचेबल लैंडलेस लेबर्स होते थे जो इनके अंडर में बस काम करते रहते थे। बीच में भी कैटेगरीज देखने को मिलती है। बिग पेजेंट्स जिनके पास लैंड होता था, अपने लिए हायर करते थे, लेबर वगैरह हायर करते थे। इसके अलावा स्मॉल पेजेंट्स भी होते थे जो सिर्फ उतना ही प्रोड्यूस कर पाते थे कि खुद का गुजारा निकल जाए और उतना ही करते थे। तो ऐसे हमें अलग अलग कैटेगरीज देखने को मिलती है। ये जो लोग EXPLANATION दे रहे हैं, अपनी थ्योरीज दे रहे हैं, ये एकदम सही नहीं थी, ये बहुत दूर थी रियलिटी से। लेकिन अब भले ही बर्नियर चाहते थे कि मुगल स्टेट को एकदम क्रूएल और टिरैनिकल और ख़राब दिखाएं, इनके टेक्स्ट से हमें एक चीज़ समझ में आती है कि जो सोशल रियलिटी थी ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स थी। इसका हम एक एग्जांपल देख लेते हैं। एक तरफ ये बोल रहे हैं जितना भी प्रॉफिट है वो स्टेट हड़पने वाला है, आर्टिजन्स के पास कोई इंसेंटिव ही नहीं है कि वो अपने जो प्रोड्यूसर्स की क्वालिटी क्यों इंप्रूव करें, क्योंकि सारा का सारा प्रॉफिट तो इनको मिलना नहीं है। तो इसलिए जो मैन्युफैक्चरर्स है ये एकदम डिक्लाइन में है। दूसरी तरफ यही खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं कि इंडिया काफ़ी ज़्यादा ट्रेड नेटवर्क स्प्रेड कर रहा है, इंडिया के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो बहुत सारा ट्रेड कर रहे हैं, अपने सामान को गोल्ड और सिल्वर के लिए एशिया में और बाकी दूर दूर जगह पर ट्रेड कर रहे हैं। तो ये एकदम हमें कॉन्ट्रास्टिंग चीज़ देखने को मिल गई। यही बताते हैं कि मर्चेंट कम्युनिटीज़ डेवलप हो रही थी जो काफ़ी ज़्यादा प्रॉस्परस भी हो रही थी, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड कर रही थी।
तो ये एकदम दो रियलिटीज़ देखने को मिल गई। अगर कोई इंसेंटिव ही नहीं होता तो इतना अच्छा क्वालिटी का प्रोड्यूस क्यों किया जाता। ये साइड में आप एक स्पून की इमेज देख सकते हैं, मुगल आर्टिजन ने बनाई थी। कितनी ज़्यादा स्किल को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, देखने ही में समझ में आ रहा है कितनी अच्छी ये स्पून बनाई गई थी। तो कुछ ना कुछ इंसेंटिव तो था ही। इस चैप्टर में हम बात नहीं करने वाले हैं, लेकिन एक चीज़ क्लियर है, जो इनका डिस्क्रिप्शन था कि मुगल इंडिया में सब कुछ एकदम डिटीरियोरेट हो रहा था, वो सही नहीं है। बल्कि हमें देखने को मिलता है कि इंडियन सोसाइटी में सेवनटीन सेंचुरी में लगभग फिफ्टीन परसेंट जो पॉपुलेशन है वो टाउन्स में रह रही थी, अर्बन पॉपुलेशन थी। कंपेरेटिवली वेस्टर्न यूरोप के ज़्यादा बड़ा नंबर था। लेकिन इसको भी हमारे बर्नियर ने डिस्क्राइब कर दिया कि ये कैंप टाउन्स थे। बर्नियर ने बोला मुगल सिटीज़ में जितने भी ये सिटीज़ हैं ये कैंप टाउन्स हैं, कि हमारे मुगल कैंप अगर यहाँ पे लगा हुआ है, यानी कि मुगल का जो कोर्ट है वो अगर जिस जगह पे लग गया तो उसके आजू बाजू सिटीज़ डेवलप हो जाती थी। किसी दिन अगर ये मुगल कोर्ट यहाँ से हटके किसी और जगह चला गया या फिर कोलाप्स हो गया तो ये सिटी भी कोलाप्स हो जाएंगी, क्योंकि यहाँ का खुद का एग्जिस्टेंस नहीं है, इनके पास कोई इकोनॉमिक और सोशल फाउंडेशन नहीं है, खुद की कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, ये पूरा का पूरा किंग्स के ऊपर, रॉयल पेट्रोनेज के ऊपर, रॉयल कोर्ट के ऊपर डिपेंडेंट है, कैंप टाउन्स है। लेकिन ये एक्चुअल नहीं था। जैसे कि हमने लैंड ओनरशिप के बारे में देखा, लैंड ओनरशिप में भी और यहाँ टाउन्स से रिलेटेड भी इन्होंने एक बहुत ज़्यादा ओवर सिंप्लीफाइड पिक्चर बना ली थी जो कि एकदम गलत थी। बल्कि इंडिया में हमें manufacturing, trading, port, sacred centres, pilgrimage, अलग-अलग टाउन्स देखने को मिल जाते हैं जिनका अलग-अलग काम था, अलग-अलग इनकी इंपॉर्टेंस थी। हमारे इंडिया में मर्चेंट कम्युनिटीज़ और बाकी प्रोफेशनल क्लासेस डेवलप हो रही थी, जिनके कारण ये इतने अलग-अलग हमें टाउन्स देखने को मिल जाते हैं जिनकी खुद की एक एग्जिस्टेंस थी। अगर अपन मर्चेंट कम्युनिटीज़ की बात करें तो ये कम्युनिटीज़ भी बना रहे थे जो कि फैमिलियल टाइज पे बेसिस पे थी, किन टाइज के बेसिस पे थी। बेसिकली एक किन के बहुत सारे लोग एक ही काम कर रहे होते थे तो एक खुद को एज कम्युनिटी में ऑर्गेनाइज कर लेते थे, एक काम ये लोग करते थे। वेस्टर्न इंडिया में इन मर्चेंट्स के ग्रुप को महाजन्स बोलते थे, इनके चीफ को, इनके जो लीडर होता था उसको सेठ बोलते थे। अहमदाबाद जो कि एक अर्बन सेंटर था हमारे यहाँ का, यहाँ पे अलग-अलग महाजन्स को रिप्रेजेंट करने के लिए जो चीफ होता था उसको बोलते थे नगर सेठ। तो ये हो गई हमारे मर्चेंट क्लास की बात। इसके अलावा भी physicians, teachers, lawyers, painters, architects, musicians, calligraphers, ऐसे बहुत सारे प्रोफेशनल क्लासेस डेवलप हो रहे थे। इनमें से कुछ लोग किंग्स को सर्व करते थे, कुछ लोग रिच क्लासेस को सर्व करते थे और कुछ लोग बाजार्स वगैरह में ऑर्डिनरी जो लोग होते थे उनको सर्व करते थे। तो इनकी जो एग्जिस्टेंस थी वो पूरी किंग्स के बेसिस पे नहीं थी, इनका खुद का एक फाउंडेशन था, खुद का एक स्ट्रक्चर था, जिसको हमारे बर्नियर ने पूरा का पूरा स्किप ही कर दिया। अब हम हमारे इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक के ऊपर बढ़ते हैं। ट्रैवलर्स में हमने बात करी थी कि हमें सिर्फ मेन ट्रैवलर्स का अकाउंट्स देखने को मिलते हैं। कई बार ये लोग सोसाइटी में जो विमेन की कंडीशन थी उसमें भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड होते थे, उसके बारे में भी हमें डिस्क्रिप्शन ये लोग दे देते थे।
कई बार ये लोग जो सोसाइटी के हमारे इनिक्विटीज़ थे, यानी कि जो अनफेयर चीज़ें हो रही थी, उनको फॉर ग्रांटेड ले लेते थे, उनको ये लोग क्वेश्चन नहीं करते थे, उनको ये लोग भी फॉलो करने लग जाते थे। फॉर एग्जाम्पल स्लेव्स को काफ़ी ओपनली हमारे मार्केट्स में बेचा जाता था, तो हमें यहाँ पे इब्न बतूता के टेक्स्ट के थ्रू पता चलता है कि इन्होंने भी कई बार गिफ्ट्स एज गिफ्ट स्लेव्स को दिया। फॉर एग्जाम्पल इब्न बतूता जब सिंध पहुंचे तो वहाँ पे उन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के लिए हॉर्सेस लिए, कैमल्स लिए और साथ में स्लेव्स लिए। तो कमोडिटीज़ के साथ स्लेव्स को भी एज कमोडिटी गिफ्ट कर रहे थे ये किंग्स को। इसके अलावा हमने बात करी थी ऊच और मुल्तान से होते हुए निकले थे, तो मुल्तान में भी जब ये पहुंचे तो गवर्नर को उन्होंने वहाँ पे स्लेव्स गिफ्ट किए, हॉर्सेस, रेजन्स और आलमंड्स के साथ स्लेव्स गिफ्ट्स किए जा रहे थे। तो ये अनफेयर चीज़ें हमें सोसाइटी में देखने को मिलती हैं जिनको ट्रैवलर्स भी एक्सेप्ट कर रहे थे। मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में ये बताते हैं कि इनको किसी एक प्रीचर की सरमन पसंद आया, उनकी स्पीच पसंद आई होगी, तो उनको हज़ार कॉइन्स उन्होंने दिए, साथ में 200 स्लेव्स गिफ्ट कर दिए। अब जो स्लेव्स होते थे इनमें भी हमें डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, अलग अलग इनका रोल होता था, अलग तरीके से यूज़ किया जाता था। फॉर एग्जाम्पल सुल्तान लोग जो फीमेल स्लेव्स हायर करते थे ये म्यूजिक और डांस वगैरह में अच्छे होते थे। फॉर एग्जाम्पल इब्न बतूता ने सुल्तान की बहन की वेडिंग अटेंड करी थी, वहाँ पे इनके परफॉर्मेंस इनको काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे थे। इब्न बतूता ने इस चीज़ का भी डिस्क्रिप्शन दिया है कैसे जो सुल्तान होते थे वो अपने सारे नोबल्स के अंडर में एक एक दो दो स्लेव्स रखा करते थे ताकि स्पाई कर सके इन लोगों को। तो एज स्पाइस भी इन फीमेल स्लेव्स को यूज़ किया जाता था। तो सुल्तान इस तरीके से स्लेव्स को यूज़ किया करते थे, फीमेल स्लेव्स को। इसके अलावा और भी यूज़ किया जाता था इनका डोमेस्टिक लेबर में। इनका काम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता था, जितना भी लेबर वर्क इनको कराना है उसके लिए। आपने अगर कोई मूवी या सीरियल वगैरह देखे हैं तो आपको पता होगा कि जो राजा वगैरह होते थे, जो रॉयल फैमिली होती थी, वो डोला में कैरी की जाती थी। डोलास में, पेलेनक्विन्स में बिठाल के इनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता था। तो इसको उठाने के लिए भी इन स्लेव्स का यूज़ किया जाता था। अगर हम बात करें फीमेल स्लेव्स की, तो मार्केट में इनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा कम थी। वो फीमेल स्लेव जो डोमेस्टिक लेबर के लिए यूज़ की जाती थी बहुत चीपली मिल जाती थी। तो हर वो फैमिली जो स्लेव्स को अफोर्ड कर सकती है वो एक या दो स्लेव्स तो खरीद के रखता ही था। अब ज़्यादातर जो यूरोप से ट्रेवलर्स इंडिया आते थे वो एक चीज़ नोट करते थे कि वेस्टर्न और ईस्टर्न सोसाइटीज़ में विमेन को कैसे ट्रीट किया जाता है, ये बहुत बड़ा एक डिफरेंस है। जनरली हमारे अगर हम इंडिया की बात करें, हमारी ईस्टर्न सोसाइटीज़ की बात करें, तो विमेन को यहाँ पे ज़्यादा राइट्स नहीं दिए जाते थे। तो ऑफकोर्स हमारे बर्निया जी ने इसका डिस्क्रिप्शन किया था। बर्निया ने सती प्रैक्टिस को डिस्क्राइब किया। इन्होंने बोला कि कुछ विमेन ऐसी होती हैं जो चीयरफुली डेथ को एम्ब्रेस करती हैं, बाकी जो होती हैं जो चीयरफुली डेथ नहीं चूज करती हैं उनको फोर्सफुली जला दिया जाता है। तो सती को बर्निया ने डिस्क्राइब किया कि कैसे यहाँ पे एक 12 साल की बच्ची थी लाहौर में जो मरना नहीं चाहती थी, जो अपनी लाइफ सेक्रीफाइस नहीं करना चाहती थी, वो रो रही थी, भागना चाहती थी, बहुत दुखी दिख रही थी, लेकिन उसको पकड़ा गया और उसको ज़बरदस्ती आग में जला दिया गया।
लेकिन अगर हम बात करें इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, हमें पता है सती की प्रैक्टिस की जाती थी, लेकिन सिर्फ सती नहीं था जो विमेन कर रही थी, इसके अलावा भी विमेन के पास रोल था। विमेन एग्रीकल्चर में पार्ट ले रही थी, जो मर्चेंट फैमिलीज़ की विमेन थी वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ में पार्ट ले रही थी। कई बार देखने को मिलता है कि कोर्ट लॉ में जा रही थी अपनी प्रॉब्लम्स लेके, अपनी अपील्स लेके। तो विमेन का सिर्फ इतना रोल नहीं था सोसाइटी में कि आपको घर में बैठे रहना है और एक दिन आग में जल जाना है, और भी रोल था जो परफॉर्म कर रही थी। लेकिन ऑफकोर्स बर्नियर ने जो सबसे डिप्रेसिंग चीज़ थी उसको डिस्क्राइब करने की कोशिश करी। ये था हमारा पूरा चैप्टर। इस चैप्टर में हमने देखा कि कैसे जो अलग-अलग ट्रैवलर्स आते थे वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट को देखते थे। ज़्यादातर जो हमने इन्फॉर्मेशन पढ़ी वो फैक्चुअल नहीं थी, बल्कि इनका पर्सपेक्टिव था। बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारी डिटेल्स को ये लोग मिस कर रहे थे। लेकिन एट the end हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये चैप्टर था, क्योंकि हमें सिर्फ ब्राह्मणिकल टेक्स्ट नहीं, इसके बाहर का व्यू हमें देखने को मिला इस चैप्टर में। हालांकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें इस चैप्टर में देखने को नहीं मिली। फॉर एग्जाम्पल, हमारे जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के लोग थे, ये लोग भी तो बाहर जा रहे थे। हो सकता है विमेन भी बाहर जा रही हो, हो सकता है बाहर से विमेन इंडिया आ रही हो। इन लोगों के टेक्स्ट हमें देखने को नहीं मिले। होपफुली फ्यूचर में मिलेंगे, होपफुली हमें कभी इसके बारे में पता चलेगा। फ्यूचर के बच्चे शायद पढ़ भी रहे होंगे, हमें नहीं मिले तो ये चीज़ें हमें इस चैप्टर में देखने को नहीं मिली। लेकिन ओवरऑल ये चैप्टर काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम मिलेंगे किसी और वीडियो में। Bye bye, signing off Dev Tahanguriya.